नमस्कार। एक था राजा एक थी रानी। जी हाँ, डीडी न्यूज पर आज हम आपको सुनाएंगे दादी नानी वाली कहानी। मैं हूं आंचल गुलाटी गुम्बर और Kids Time में आप सभी बच्चों का तहे दिल से स्वागत है। भाई हम जानते हैं कि लॉकडाउन है, ऐसे में आप बच्चे बोर ना हो, इसका बीड़ा उठाया है आपके अपने डीडी न्यूज ने। हर रोज दोपहर साढ़े तीन बजे से इस खास शो के माध्यम से आइए हम सब बच्चों के साथ बच्चे बन जाएं, सुनेंगे कहानी। तो चलिए देर किस बात की है और फिर जी लेते हैं अपना बचपन। इस लॉकडाउन में हम वो सब कर सकते हैं जिसका करने का वक्त हमें मिलता भी नहीं है और थोड़ी बहुत शरारत भी आप सभी को अलाउड है। कहानी सुनने के साथ ही Kids Time में हम लेकर आए हैं नन्हे मुन्नों के लिए एक्साइटिंग क्विज कॉन्टेस्ट और इस क्विज कॉन्टेस्ट के माध्यम में यानी कि इस कार्यक्रम के जरिए हम पूछेंगे आपसे सवाल। तो बोलिए, तैयार हैं आप सब? तो कहानी की दुनिया में ले जाने के लिए स्टूडियो में आ गए हैं Kabuliwala (The Storyteller) कमल प्रूथी, कहानीकार हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है कमल।
शुक्रिया, धन्यवाद।
बिल्कुल, और कहानी तो हम शुरू करेंगे, लेकिन एक बार फिर से हम आपको बता दें कि जो Kids Time है यानी कि ये जो हमारा शो है, इसमें क्विज भी है और आप अपने जो सभी सवाल हैं, जो हम सवाल आपसे पूछेंगे, आपको उनका देना होगा सही जवाब। हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero double one one two three four. इस पर आप कॉल कीजिए, जवाब दीजिए। हम आपसे कहानी के दौरान जो है, जो तमाम सवाल है वो पूछेंगे। उसमें आपके पास विकल्प यानी कि ए बी सी डी इस तरह के ऑप्शंस भी मौजूद होंगे और ये सवाल जनरल नॉलेज से जुड़े हुए हैं और इन सवालों के जवाब देकर आप बन सकते हैं लिटिल ग्रैंड मास्टर। तो ये सवाल तो चलेंगे ही, लेकिन वापस चलते हैं कहानी की दुनिया में, क्योंकि कहानी एक ऐसी चीज़ होती है जो कमल हम सबको अच्छी लगती है। मुझे तो बहुत इंतजार था आज इस शो को करने का कि मुझे कहानी सुनने को मिलेगी, क्योंकि अब इतने बड़े हो गए हैं, कहानी सुनने का वक्त नहीं है, लेकिन आज वो वक्त आ गया।
और बड़ों को तो कहानी सुनना बहुत ज्यादा जरूरी है, बच्चों से भी ज्यादा जरूरी है।
चलिए बिल्कुल, तो आप बताइए कौन सी कहानी लेकर आए आप हमारे बच्चों के लिए?
आज मैं लेकर आया हूं कहानी आईना। और आईना अभी तो हम देख सकते हैं, एक वक्त था जब आईने होते ही नहीं थे। आप सोचिए कि जब आईने नहीं होते होंगे तो क्या होता होगा, कैसे लोग अपनी शक्ल निहारते होंगे, मेकअप करते होंगे, सुर्खी बिंदी लगाते होंगे।
अच्छा, हाँ, ये ज़्यादा ज़रूरी है कि मेकअप कैसे करते होंगे, ये बेटर है।
हम्म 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 <laughs> हम्म तो शुरू करें।
<laughs> चलिए, तो किस तरह से शुरुआत करेंगे हम कहानी? बिल्कुल बिल्कुल,
हम्म तो ये उस समा उस जमाने की कथा है जबकि आईनों का प्रचलन नहीं था। आप तो कंघी कर सकते हैं, आईना देख सकते हैं, कितनी बार देखा करते हैं दिन में आईने, बहुत बार देखा करते हैं और कंघी भी क्या करते हैं। तो चलिए ऐसे जमाने में लेकर चलते हैं जब आईना नहीं था।
एक मिनट कमल, बिल्कुल हम वापस जाएंगे उस जमाने में जहां आईना नहीं था, लेकिन क्योंकि ये क्विज टाइम भी है, एक सवाल बच्चों से पूछ लेते हैं ताकि पता लग जाए कि बच्चे जुड़ गए हैं नहीं। तो बच्चों, आप लोगों के लिए जो सवाल है वो कोविड उन्नीस यानी कि नोवेल कोरोना वायरस से जुड़ा हुआ है। तो सवाल है कि नोवेल कोरोना वायरस यानी कि कोविड उन्नीस के कुछ हल्के लक्षण क्या हो सकते हैं। तो पहला ऑप्शन है बुखार, दूसरा है खांसी, तीसरा सांस की तकलीफ और डी यानी उपरोक्त सभी, यानी कि ऊपर के सभी ऑप्शंस। तो अगर आप जवाब जानते हैं, नंबर आपके स्क्रीन पर है one eight double zero double one one two three four, आप इस पर कॉल कीजिए और मुझे जल्दी से जवाब बताइए, क्योंकि ये जवाब जानने के लिए मैं भी बहुत उत्सुक हूं। तुरंत हमें कॉल लगाइए। और अब आपको वापस हम लिए चलेंगे कहानी की दुनिया में। आपकी स्क्रीन पर नंबर एक बार से फिर आ गया है one eight double zero double one one two three four. तो ये टोल फ्री नंबर है। पापा मम्मी को बोले जल्दी जल्दी फोन लगाएं और आपकी बात हमसे करवाएं। चलिए कमल, शुरू करते हैं आईना की कहानी।
हम्म तो बंगाल के गांव में काबुल का एक Kabuliwala अपना झोला टांगे जा रहा था और गाता हुआ जा रहा था, काजू किशमिश बादाम लेकर काबुली ही आया, काजू किशमिश बादाम काबुली आया, काबुली आया, काबुली आया। और अचानक उसका पांव एक पत्थर से जा टकराया और जैसे ही पत्थर से पांव टकराया तो उसके झोले में से, जो कि उसने अपने कंधे पर टांगा हुआ था, जिसमें कि खूब सारा सामान था, खूब सारा सामान जाकर जमीन पर गिर गया। तो अभी झोले को उठा के धीरे धीरे अपना सामान इकट्ठा करने लगा और पत्थर को एक तरफ रख के अपने रास्ते जाने लगा और फिर से गाने लगा, काजू किशमिश बादाम, काजू किशमिश बादाम। अगले दिन उस खेत का मालिक किसान जब उस खेत में काम करने के लिए आया और अपनी फसल काट रहा था। अच्छा, फसल काटी है कभी? देखी है फसल कैसे काटते हैं किसान? हम्म तो चलिए दिखाते हैं और साथ साथ काटिए, किसानों का हाथ भी बढ़ जाएगा। बड़ी मेहनत करते हैं किसान, तभी आपको रोटी सब्जी मिलती है। फसल काटते काटते अचानक उसकी नजर एक हैरत अंगेज चीज पर गई। वो चीज दरअसल Kabuliwala के झोले में से गिरी थी और वो था एक आईना। पर ये भोला भाला किसान कभी अपने खेतों से बाहर ही नहीं गया था, अपने गांव से बाहर ही नहीं गया था, तो उसे मालूम नहीं था कि ये हैरत अंगेज चीज आखिर है क्या। तो वो घबरा गया। और आजकल तो वैसे भी कोरोना के चक्कर में आप किसी भी वस्तु को हाथ नहीं लगा सकते <laughs> तो उसे भी लगा कि कहीं इस पे कोरोना वायरस ना लगा हो, तो घबराने लगा कि इसे छुए कि ना छुए। तो उसने झट से अपना, उस टाइम पे तो सैनिटाइजर नहीं होता था, अपने हाथ धोए और बड़ी हिम्मत करके आ, आ, उस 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 आईने को उठा लिया। और जैसे ही आईने को उठाया, अब उसे तो मालूम नहीं कि ये आईना और इसमें शक्ल देखी जाती है, तो आईने को उठा के ऊपर नीचे दाएं बाएं आगे है पीछे, आगे है पीछे, ऊपर नीचे दाएं बाएं, आगे है पीछे, ऊपर नीचे दाएं बाएं करने लगा कि इसे पहनते हैं कि इससे फसल काटते हैं, कि क्या करते हैं, इससे समझ में नहीं आ रहा है। अम, सर पे, अरे नहीं नहीं नहीं, हो सकता है कोई खाने की स्वादिष्ट चीज हो, व्यंजन हो।
बिल्कुल बिल्कुल कमल, दो मिनट रोकूंगी आपको, बीच बीच में मेरे को कॉलर भी लेने हैं। तो हमारे साथ नवाबों की नगरी लखनऊ से छोटी सी प्यारी सी बच्ची यशी जुड़ गई हैं।
हाँ जी।
यशी, गुड आफ्टरनून, किस तरह से छुट्टी बिता रही है और क्या जवाब है आपका?
जी।
ऑप्शन क्या बताया आपने?
मैं बोल रही हूँ इसका जो आपने क्वेश्चन पूछा है इसका आंसर डी होगा, उपयुक्त सभी।
बिल्कुल सही जवाब आपने जो ऑप्शन दिया है, बुखार, खांसी, सांस की तकलीफ, ये तीनों ऐसे लक्षण हैं जो हल्के लक्षण माने जाते हैं कोरोना वायरस से जुड़े हुए। वही यशी, क्योंकि अभी लॉकडाउन है तो किस तरह से क्या आप कहानी का मजा ले रही हैं और देख रही हैं डीडी न्यूज, और किस तरह से बिता रही हैं इस लॉकडाउन के समय के? चलिए यशी, चलिए यशी के साथ दोबारा चलिए तो आराधना से भी बात कर लेते हैं। आराधना, आप मेरी आवाज सुन पा रही हैं? छोटी छोटे बच्चे जितने भी हैं वो ये शो देख रहे हैं। आराधना, क्या जवाब है आपके पास?
उपरोक्त सभी।
बिल्कुल सही जवाब आराधना। और किस तरह से मम्मी पापा को तंग कर रही हैं या फिर घर में भी काम का हाथ बटा रही हैं, किस तरह से इस लॉकडाउन के पीरियड को एंजॉय कर रही हैं आप? डीडी न्यूज देखते रहिएगा साढ़े तीन बजे। चलिए, तो आराधना जुड़ी थी हमारे साथ लुधियाना से, जवाब उन्होंने भी सही दिया। हमारे साथ नवाबों की नगरी लखनऊ से यशी जुड़ी हुई थी। साफ तौर पर बच्चे बहुत सजग हैं, सतर्क है कोरोना वायरस से जुड़े हुए तमाम जो सवाल हम उनसे लगातार पूछ रहे हैं पिछले तीन दिनों से जब से शो शुरू हुआ है, एकदम सटीक जवाब दे रहे हैं। और जब हम सटीक जवाब की बात करें तो वापस मुड़ लेते हैं अपनी कहानी की तरफ। सटीक कहानी सुना रहे हैं, हमारे साथ कमल जुड़े हुए हैं, Kabuliwala है। तो कहाँ हम पहुंचे? आईना तो पकड़ लिया किसान ने, अब आगे क्या होने वाला है?
तो उसे समझ में नहीं आ रहा था, उसने कहा हो सकता है ये खाने की वस्तु हो, और खाने लगा। नहीं नहीं, ये तो खाने की चीज भी नहीं है। तो अचानक उसका आ, उस, उसने जब अपना चेहरा उस आईने के अंदर देखा तो हैरान हो गया। अरे कौन है रे, कौन है, काहे छुप के बैठा है रे, बोलता काहे नहीं, ये कहीं कोई डाकू तो नहीं है, ये कोरोना वायरस नाम की कोई चीज़ तो नहीं है जो हमारे खेतों को बर्बाद करने आया है, हमें बुखार चढ़ाने आया है, नहीं। तो उसने सोचा नहीं नहीं नहीं, ये वो नहीं है। तो उसने कहा, जब वो छोटा सा ही था तो तब उसके नैन नक्श थोड़ी माथा सब अपने पूज्य पिताजी से मिलते थे। तो उसने कहा ये कोई और हो ना हो, ये मेरे पूज्य पिताजी ही हैं। और आदरपूर्वक चरण स्पर्श करके उस वस्तु के और लगा आरती करने की।
हाँ, अरे पूज्य पिताजी, आप कहाँ हमारे खेतों में छुप कर बैठे थे? ये भी कोई छुप के बैठने की चीज़ है, ये भी कोई जगह है? आप मुझे बताते तो मैं आपके लिए खाने का इंतजाम करता। इस तरीके से वो आईने से बातें करने लगा। चलिए चलिए, अब हम आपको अपने घर ले चलेंगे, यहाँ नहीं बैठने देंगे, चलिए चलिए चलिए। और घूमते हुए खेतों के चारों ओर चक्कर लगाते हुए जाने लगा। अरे अरे अरे, ठहरो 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 पिताजी, वो देख रहे हैं, वो वो लाल वाला, वो है हमारा घर। हम्म, जब आप थे सिर्फ एक ही कमरा था, अब आपके जाने के बाद हमने तीन कमरे और डाल लिए हैं। आपके बेटे ने बहुत तरक्की कर ली है। चलिए चलिए चलिए, बातें बहुत करते हैं आप।
बिल्कुल, बातें चलती रहेंगी। कमल, हमारे पास दूसरे भी कॉलर हैं, हमारे पास लगातार सवाल आ रहे हैं, तो इस कहानी को आगे बढ़ाएंगे। दूसरा सवाल बच्चों आपके लिए ये है कि WHO ने इस बीमारी के लिए जिस आधिकारिक नाम की घोषणा की थी वो क्या है? तो आपके ऑप्शंस हम आपको बता देते हैं। पहला ऑप्शन है कोविड उन्नीस, दूसरा ऑप्शन है सी ओ वी एन नाइनटीन, दूसरा ऑप्शन है सी ओ एन वी ट्वेंटी और चौथा ऑप्शन है C O N V I D nineteen. तो जो सही जवाब है तुरंत फोन लगाइए हमें और बताइए। हम जानना चाहते हैं कि इस बीमारी को बाहर, भारत से बाहर खदेड़ने में हमारी बाल सेना, इसका आह्वान लगातार प्रधानमंत्री कर चुके, कितनी सजग, सतर्क और भागीदार बन रही है। तो आप कहानी भी सुनते रहिए और साथ ही साथ सवालों को भी सुनते रहिए और जवाब देंगे। तो फिर क्या हुआ आगे?
हम्म, आगे कुछ ऐसा हुआ कि वो फिर अपने घूमता घुमाता घूमता घुमाता अपने घर पहुंच गया। अब बेचारा भोला भाला किसान, वो अपने खेतों से कभी बाहर नहीं गया था। आ, गरीब किसान कोने कुर्छे तलाशने लगा, कहाँ रखे, कहाँ विराजमान करे अपने पिताजी को। उसे और कुछ तो नजर नहीं आया, उसे सिर्फ नजर आया एक खाली पानी का मटका।
जी।
हम्म, तो उसने मटके का ढक्कन हटाया और उस आईने को उसमें सुरक्षित रख दिया। हाँ पिताजी, अब आप यहीं पे रहिएगा, मुझे बहुत काम है खेतों में, मैं फसल काटने जा रहा हूँ, आप यहीं पे आराम कीजिएगा। और फसल काटने के लिए चला गया। हम्म, फसल काटने में उसका मन नहीं लग रहा था। आ, उसका मन तो अपने पिताजी पे था जो कि घर में आराम से बैठे हैं, घड़े के अंदर आराम कर रहे हैं। हम्म, तो उसने कहा अरे ये तो कटती रहेगी, इसको यहीं पे छोड़ते हैं और मैं जाता हूँ घर पे। और घर पे पहुंचा, मटके का ढक्कन हटाया और आईना निकाल के फिर से अपने पिताजी से बतियाने लगा। आपको भी बहुत मजा आता है ना अपने मम्मी पापा से बात करने में। अब सोचिए उस किसान का क्या होगा जिसके पिताजी बचपन में ही गुजर गए थे।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि हम बात कर रहे हैं, फिर हमारे साथ गोवा से भी कॉलर जुड़ गई हैं वापस।
परलोक। हम्म, अरे वाह,
हाँ बिल्कुल, वापस आपकी, इसका मतलब आपकी कहानी गोवा, लखनऊ और तमाम जगहों पर सुनी जा रही है। तो गोवा से जो कॉलर जुड़ी है, बताइए बच्चे क्या जवाब है आपके पास और आ, क्या सही ऑप्शन है?
क्या
क्या ऑप्शन है आप, क्या सवाल, क्या जवाब है बच्चे आपका?
First
कौन सा ऑप्शन मैं टिक मानूं, ए, बी, सी या डी?
first option COVID nineteen.
अरे वाह अरे वाह, फर्स्ट ऑप्शन कोविड नाइनटीन। अच्छा, आप गोवा में हैं इस वक्त, किस तरह से एंजॉय कर रही हैं पेरेंट्स के साथ?
Option COVID nineteen.
अच्छा, फर्स्ट ऑप्शन कोविड नाइनटीन, ठीक है। ये भी हमारी ग्रैंड मास्टर थी जो हमारे साथ गोवा से जुड़ी थी। बच्चे बहुत बहुत शुक्रिया डीडी न्यूज़ के साथ जुड़ने के लिए। तो अच्छा चलिए, और एक सानिया भी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। सानिया बच्चे, क्या जवाब है आपका? सारे ऑप्शंस आपके पास थे, ए, बी, सी या डी। WHO ने इस बीमारी के लिए जिस आधिकारिक नाम की घोषणा की थी, कौन सा ऑप्शन है? सानिया ठाकुर जुड़ी हुई हैं कटनी मध्य प्रदेश से, हिंदुस्तान का दिल मध्य प्रदेश।
ए।
ए। चलिए सानिया, बिल्कुल, और लगातार हम आप बच्चों से बोल रहे हैं कि तमाम रिक्रिएशनल एक्टिविटीज करते रहिए, डीडी न्यूज़ का ये शो देखते रहिए, पेरेंट्स की भी मदद कीजिए, कहानी का भी मजा लीजिए। तो वापस चलते हैं कहानी की तरफ।
हम्म तो जैसे ही आपके पापा ऑफिस से घर आ जाते हैं तो आप उनको लिपट जाते हो, है ना? तो इसी तरीके से किसान जो था वो इस आईने के साथ लिपटा हुआ था और सोच रहा था कि यही इसके पूज्य पिताजी हैं। हम्म तो वो रोज खेत पर काम करने के लिए जाता तो सही, पर फिर लौट आता। तो बस 25-30 दिनों तक यही चलता रहा कि वो एक दिन में 10-10 20-20 बार अपना खेत पे जाता और फिर लौट के आता, और यही चलता रहा, घर से खेत, खेत से घर, घर से खेत, खेत से घर, घर से खेत, खेत से घर, घर से खेत, खेत से घर। हम्म उधर दूसरी तरफ किसान की पत्नी जो कि रसोई घर में रोटी सब्जी पका रही थी। आती है आपको रोटी सब्जी पकानी? अरे ये तो बहुत ही बढ़िया मौका है, आजकल लॉकडाउन हुआ हुआ है तो घर में आप अपनी मम्मी से, पापा से, जिसको भी बढ़िया रोटी सब्जी बनानी आती है उससे सीख सकते हो। चलो आ, उनसे तो सीखिएगा, मैं भी सिखा देता हूँ। हम्म, बेलन उठा लो अभी। हम्म हम्म अरे यहाँ तो फ्री की कुकरी क्लासेस भी चल रही हैं, मजा आ रहा है, बहुत सी चीजें सीखने को मिल रही हैं, है कि नहीं?
<laughs> बिल्कुल, और आप क्योंकि बात कर रहे हैं कुकिंग क्लासेस की, तो जब हम कुकिंग करते हैं तो सावधानियां बरतनी चाहिए।
हम्म
उसी से जुड़ा हुआ हमारा तीसरा सवाल भी है कि कोरोना वायरस से बचने के लिए कौन कौन सी सावधानियां बरतने की जरूरत है बच्चों। और ये ऑप्शंस जो हैं वो हम आपको दे रहे हैं। चार ऑप्शंस हैं आपके पास। पहला ऑप्शन, छींक आने पर अपनी नाक और मुंह को ढककर रखें। दूसरा ऑप्शन, अपने आहार में अधिक लहसुन शामिल करें, लहसुन यानी कि गार्लिक। एंटीबायोटिक्स उपचार के लिए अपने डॉक्टर से मिले, तीसरा ऑप्शन है। और चौथा ऑप्शन है, हर घंटे गर्म पानी पिएं। तो सही जवाब जानते हैं तो one eight double zero double one one two three four पर आप कॉल कीजिए और बच्चों में बताइए कि कोरोना को भगाने के लिए हमें क्या कुछ करना होगा। ए बी सी डी आपके पास ऑप्शन है।
तमाम ऑप्शन आपके पास मौजूद है, तमाम बच्चे जो है वो हमें कॉल कर रहे हैं, तो वापस बढ़ते हैं।
हम्म अच्छा, तो पत्नी जो थी रसोई घर में बैठ के सोचने लगी कि कोई दिक्कत परेशानी है, हो सकता है हमारे पतिदेव को कि वो रोज घर में आ जाते हैं पर हमसे बात नहीं करते हैं। पहले तो बहुत अच्छे से बात किया करते थे, अब आजकल बात नहीं करते हैं, बतियाते नहीं हैं, आपस में ही गुनगुनाते रहते हैं। हो सकता है उन्हें कोई दिक्कत हो, परेशानी हो। आपके घर में अगर कोई दिक्कत परेशानी किसी को होती है तो किसके पास जाते हो? अपने घर वालों के पास ही जाते हो ना। हम्म अगर आप नहीं जाते हो तो घर वाले खुद आ जाते हैं और आपसे पूछते हैं कि क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है। तो इसी तरीके से किसान की पत्नी ने भी सोचा कि मैं अपने पत्नी की दिक्कत परेशानी का हल निकालूंगी। तो जैसे ही किसान खेत से वापस लौटा और वहां पे आ, कमरे के अंदर गया तो किसान की पत्नी भी दबे पांव निकली और दबे पांव निकल के छुप के एक तरफ से देखने लगी कि आखिर कर क्या रहा है। और उधर क्या देखती है कि किसान ने आ, मटके में से आ, कोई चीज निकाली और चीज निकाल के उसे चूम रहा है। अरे दैया, हमें तो इतने प्यार से कभी ना चूमा है, ये किसे चूम रहा है? अच्छा, उसे इतनी दूर से और कुछ तो समझ में ना आया, उसे बस एक ही बात सुनाई दी। किसान उस चीज से कह रहा था कि अब हम दोनों साथ साथ रहेंगे।
<laughs>
<laughs> अरे अरे भैया, ये दोनों साथ साथ रहेंगे तो मैं कहाँ जाऊंगी? किसान की पत्नी सोचने लगी। तो जैसे ही किसान मटके का ढक्कन लगा के अपने खेतों की तरफ गया तो किसान की पत्नी भी आगे बढ़ी।
चलिए हम आगे लगातार बढ़ रहे हैं और क्योंकि साथ साथ में दोनों चीज़ें करनी है तो वापस एक बार फिर सवाल की तरफ चलते हैं जिसका जवाब लेके हाजिर है हमारे साथ जुड़ी हैं, राजस्थान से जुड़ रही हैं, छोटी बच्ची कॉलर है श्रुति जुड़ रही हैं हमारे साथ। तो श्रुति, क्या है जवाब? श्रुति पूर्णिया से जुड़ी है हमारे साथ। श्रुति, क्या है जवाब? ए, बी, सी या डी, कौन सा ऑप्शन सही है आपके मुताबिक?
ए।
ए, बिल्कुल सही जवाब, यानी कि जो आ, और दूसरी कॉलर जुड़ी हुई है हमारे साथ राजस्थान से, बच्चे ए, बी या सी, यानी गुंजन शर्मा जुड़ी हुई है राजस्थान से। ए, बी, सी या डी, कौन सा ऑप्शन है आपकी नजर में सही? चले, गुंजन से संपर्क टूट गया, लेकिन श्रुति ने बिल्कुल सही जवाब दिया। हम आपको फिर से बता रहे हैं, बच्चे भी जानते हैं कि छींक आने पर अपनी नाक और मुंह को ढक कर रखें या तो फिर कोहनी का इस्तेमाल करें, तो हम कोरोना से ये जंग लड़ सकते हैं। और ये तमाम जो बाल सेना है वो लगातार कोरोना से जंग लड़ रही है। और हम भी वापस रुख करते हैं कहानी का, जहां पर बढ़ के मटकते हुए किसान की पत्नी कहीं जा रही थी।
हम्म वो जा रही थी मटके की तरफ, मटकती हुई मटके की तरफ ही जा रही थी। और उसने सोचा कि अभी मैं इसका राज पता लगाऊं, तो उसने भी बड़ी हिम्मत करके उस आईने को निकाल लिया। अब भोली भाली किसान की पत्नी भी कभी अपने गांव से बाहर नहीं गई थी और उसने आईना नहीं देखा था, उसे मालूम नहीं था कि इस आईने से आखिर होता क्या है। तो जैसे ही उसने अपना प्रतिबिंब आईने में देखा, हाय भैया, ये कौन है? अरे मर गई मैं तो, बर्बाद हो गई। हमारे होते हुए दूसरी पत्नी से ब्याह करके उसे मटके में छुपा रखा है, ऐसा सोचने लगी किसान की पत्नी। तभी मैं कहूं कि यह आदमी आपस में क्यों सिमटा रहता है, आने दो इसे, आने दो, इसकी तो शनिचरी की शनिचरी उतार के रख दूंगी। और झाड़ू लेके झाड़ू लेके चंडी का रूप धारण करके इंतजार करने लगी अपने पति के आने का कि आए तो सही, उसकी शनिचरी की शनिचरी उतारती हूं मैं। तो जैसे ही किसान अपने घर पे आया, बेचारा थका मांदा किसान आह, आह, पसीने पोंछता हुआ अभी खेतों से काम करके आया था। उसने सोचा कि उसकी पत्नी उसे कुछ खाने के लिए पीने के लिए देगी, और यहाँ क्या देखता है कि वो चंडी का रूप धारण करके खड़ी है। तो जैसे ही वो आया तो उसने उसकी खूब मार मारी। भैया अरे अरे काहे मार रही है, अरे काहे मार रही है, छोड़ दे, गलती हो गई मुझसे, छोड़ दे, काहे मार रही है, क्या चाहिए तुझे, साड़ी चाहिए, सुर्खी चाहिए, बिंदी चाहिए, सिंदूर चाहिए, बता तो सही, तो चाहिए का? हाँ मोए का चाहिए, हम्म तुम्हें ना पता है कि मोए का चाहिए। हम्म ये कौन है, कौन है जे औरत? हाँ आ, इसे क्यों बिठा रखा है घर में, कौन है जे? अरे भगवान, ये तो हमारे पूज्य पिताजी हैं। तुम्हें इसमें कौन नजर आ रहा है? पिताजी, पिताजी आप इसे माफ कर देना, ये भोली भाली औरत है, ये ये खो गई है, परेशान हो गई है, इसे माफ कर देना। हैं, इसमें तुम्हें पूज्य पिताजी नजर आ रहे हैं, मैं भी तो देखूं कि आखिर तुम्हारे पूज्य पिताजी लगते कैसे थे। हम्म तो किसान की पत्नी ने आईना उठाया और आईना उठा के हम्म आईना उठा के देखने लगी। अच्छा, तो तुम्हारे पूज्य पिताजी सुर्खी लगाया करते थे, बिंदी लगाया करते थे, अरे भैया कैसे कैसे शौक पाला करे थे। हम्म इतनी देर में किसान की पत्नी की सहेली आई और कहने लगी, अरे बहन क्या बात हो गई, आ, क्या काय को लड़ाई हो रही है तुम्हारी, बताओ तो सही। अरे बहन देख तो सही, इसने दूसरी पत्नी से ब्याह कर लिया है, अब मेरे बच्चों का क्या होगा। अरे नहीं नहीं, कुछ नहीं होगा, फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा, मैं भी तो देखूं। अब किसान की पत्नी की सहेली कंधे से सट के देखने लगी कि आखिर हो क्या रहा है, और उधर क्या देखती है कि दो दो, अरे बहन इसमें तो दो दो हैं, आ, इसको तो ठीक करना पड़ेगा, कोई बात नहीं। इतनी देर में किसान जो था पिटा हुआ वो इधर आया दौड़ता हुआ।
जी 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 तो समय की थोड़ी कमी है, लेकिन आप मुझे ये मतलब मैं समझ पा रही हूँ कि जो आईना है वो किस तरह से आपका प्रतिबिंब होते हुए आपको कितने और ज़िंदगी के रंग दिखा सकता है, इसी का नज़रिया आपने मुझे बताने की कोशिश की।
हम्म हम्म बिल्कुल, जी हाँ।
बिल्कुल। और क्योंकि इस शो के माध्यम से देखिए, हम जानते हैं कि एक लॉकडाउन पीरियड है, हम जानते हैं कि यहाँ पर इस समय को व्यतीत करना बहुत अहम है और बच्चों को बिजी रखना, तो इस शो के माध्यम से हमने कोशिश की है छोटे-छोटे उन तरीकों से कि किस तरह से बच्चों को हम डीडी न्यूज़ के इस मंच के माध्यम से जोड़ पाएँ। Kabuliwala जी, कंवल पृथ्वी जी, आप इस शो पर आए, आपने इतनी खूबसूरत तरीके से कहानी को पेश किया, बहुत बहुत शुक्रिया। और जिस तरह से बच्चों को आपने बीच-बीच में कोविड उन्नीस को भगाने का भी जो संदेश दिया है वो भी काबिल तारीफ, बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन बच्चों जाने से पहले तमाम वो बच्चे जो घर पर हैं वो हमें वीडियोस भेज रहे हैं। हमने आपसे कहा था कि किस तरह से आपकी फेवरेट स्टोरी बुक कौन सी है वो भी हम आपको दिखाएंगे। तमाम बच्चे क्या कर रहे हैं, आइए देखते हैं इन वीडियोस के माध्यम से।
Once there was a witch with a cat and a very tall hat and a long ginger hair what she wore in a plait. How the witch grinned, how the cat spat,
देखिए बच्चे पढ़ रहे हैं और पढ़ते हुए अपनी favourite story book जिसके, जिसका जिक्र हम कर रहे थे, छोटे बच्चे कहीं ना कहीं अपने समय का सदुपयोग करते हुए लगातार।
how the witch who grinned so widely blew up the hat.
लॉकडाउन में मैं अपनी फैमिली के साथ घर पे हूँ, एंजॉय कर रही हूँ, पूरा सपोर्ट कर रही हूँ कंट्री को। मैं और आ, मेरी मॉम नई नई चीज़ें सीख रहे हैं, जैसे पेंटिंग्स, एम्ब्रॉयडरीज, ये सब आप देख सकते हैं। और फिर मैंने दो पोस्टर्स बनाए हैं जो मैंने स्टेज पे लगाए हैं as an awareness towards corona virus. ये वायरस बहुत ही डेंजरस है, इसने पूरे वर्ल्ड को अपने शिकंजे में ले लिया है। अगर ये थर्ड और फोर्थ स्टेज में चला गया तो इंडिया के लिए बहुत ही बुरी बात होगी ये। एंड क्योंकि हमारे पास।
नमस्कार, मैं शिवयांश ठाकुर। आज हमारा देश कोरोना जैसी महामारी से जूझ रहा है। आइए हम सब मिलकर इसको दूर भगाएं। जब तक बहुत ज़रूरी ना हो घर से बाहर ना निकलें। अगर अगर घर से बाहर निकले तो मास्क पहनकर जाएं। अपने।
जैसा कि आप सबको पता है कि कोरोना वायरस फैला हुआ है, जिसको हम कोविड नाइन्टीन भी कहते हैं। और आप सभी को ये भी पता है कि हर जगह लॉकडाउन हो रखे हैं, तो आप अपने घरों से बाहर ना जाएं। अगर आपको कोई काम करना हो तो घर पे कीजिए, बहुत सारी चीजें हैं। चेस खेलिए, लूडो खेलिए, आर्ट एंड क्राफ्ट कीजिए, ये सारी चीजें हैं।
और चाहो तो आप टीवी भी देख सकते हो। टीवी।
चलिए, तो घर पर रहें, यही मैसेज है, stay at home, stay safe. और हम यहाँ पर काम करें बच्चों आपके लिए, और इसीलिए जिस तरह से हमने आपको कल बताया था, कल भी हम आपके लिए आएंगे। लेकिन कल आपको क्या करना है, कल आपको क्लाउन के रूप में अपनी फोटोग्राफ्स हमारे डीडी न्यूज़ के मंच के माध्यम के साथ शेयर करनी है। कल हम आपको मिलाएंगे क्लाउंसलर के साथ, और क्लाउंसलर क्या है ये आप सोचिए, और हम आपसे मिलेंगे कल। तो तब तक के लिए Kids Time की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
Boom, boom. Beep, beep. Beep, beep. Oh, balloon pop. Balloon burst. Pop. Now, now Billy's flying. Nancy says, it's my balloon. She happy that there one paid. She now their best friend.
What they are singing?
Happy birthday to you.
My story name is The Fox and the Crow. A fox once saw a crow fly off with a piece of cheese. The fox was hungry and the cheese looked delicious. He called out to the crow and wished him good morning.
बिल्कुल, तो ये हमने कल आपको बताया था कि किस तरह से आप बच्चे अपने फोटो, अपने वीडियोस शेयर कर सकते हैं। तो कल काउंसलिंग यानी कि काउंसलर के लिए जो वीडियोस आपको शेयर करने हैं वो contest D D news at the rate Gmail पर आप हमें मेल कर सकते हैं।
He asked the crow to
पांच जो बेहतरीन एंट्रीज होंगी हम Kids Time शो में दिखाएंगे। आप हमें ट्विटर पर भी इसको फॉलो कर सकते हैं और टैग कर सकते हैं। तो क्या करना है आपको, आपको क्लाउन के गेटअप में किस तरह से मुस्कुराहट बिखेरी है आपने अपने अब जो पेरेंट्स हैं उनके साथ, उसके साथ एक मैसेज रिकॉर्ड करके भेजिएगा, क्योंकि कल हम आपको मिलवाने वाले हैं क्लाउंसलर के साथ। कौन होगा वो क्लाउंसलर, रात भर सोचिएगा, फिर कल मुझसे जुड़िएगा साढ़े तीन बजे। लेकिन तब तक के लिए Kids Time में इतना ही। खबरों का सिलसिला डीडी न्यूज़ पर रहेगा जारी। नमस्कार।